नमस्कार दोस्तो, ट्रक्टॉक्स के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज का वीडियो एक छोटा सा अपडेट वीडियो है, तो वीडियो एंड तक जरूर देखना चलिए वीडियो शुरू करते है दोस्तो आज की वीडियो में हम देखने वाले है Force Motors की नई पेशकर्ष जिसका नाम है Force Motors की T1N दोस्तो ये एक Minivan कैटेगरी की गाड़ी है आईए इस वीडियो में इस गाड़ी के बारे में अधिक जानकरी पाएंगे दोस्तो ये रही Force Motors की All New T1N दोस्तो ये Force Motors की नई पेशकर्ष है और दोस्तो ये गाड़ी BS6 norms को follow करती है दोस्तो ये गाड़ी completely नए platform पर design की गई है और इस गाड़ी में Force Motors की तरफ से आपको डीजल इंजिन, CNG इंजिन और 100% fully electric drive 10 वाले variants अवेलेबल होंगे दोस्तो ये गाड़ी अभी तक properly launch की नहीं गई है अभी तब कि ये सिफ गाड़ी showcase की गई है दोस्तो दिल्ली में हो रहे Auto Expo में ये गाड़ी properly launch की जाएगी और इस साल के यानि कि 2020 के अन तक इस गाड़ी का sales चालो हो जाएगा दोस्तो दिखने में तो गाड़ी बहुत ही शांदार और जबरदस्त है और मैं ज़रू कहूंगा कि Force Motors के सभी designers और engineers ने इस गाड़ी के बीचे बहुत ज़्यादा मेनत की है और दोस्तो ये गाड़ी Force Motors की नई robotics और automatic machineों से लेस पिथामपुर के indoor वाले plant में बनाई जाने वाली है दोस्तो Force Motors की T1N भारत की पहली ऐसी van है जो crash और roll over compliance को follow करती है safety features की बात करें तो दोस्तो Force Motors ने अपनी T1N van में dual airbags दिये है यानि कि दोस्तो driver और co driver के लिए इसमें airbags दिये गए है उसे के साथ साथ चारो पहियों पर इसमें disc brakes का प्रयोग किया गया है और दोस्तो यही नहीं disc brakes के साथ साथ इस गाड़ी में ABS यानि की anti-lock braking system EBD यानि की electronic brake force distribution EDTC यानि की engine track torque controller और ESP यानि की electronic stability program ऐसे features दिये गए है दोस्तो safety के बारे में ये features मुझे बहुत ज्यादा दर्जेदार लग रहे है दोस्तो force motors इस गाड़ी में LED DRLs, projector headlamps, sliding passenger door, touchscreen infotainment system जो के android auto और apple car ले भी support करेगा उसे के साथ साथ power windows, USB charging ports और AC और बहुत सारे धेर सारे नए features देने वाली है दोस्तो इस गाड़ी के price और mileage के बारे में अभी हम कुछ कह नहीं सकते हैं क्योंकि ये गाड़ी अभी तक properly launch नहीं की गई है दोस्तो जैसे ही गाड़ी market में launch हो जाएगी हम इसका detail review लेकर आप तक ज़रूर आएंगे दोस्तो कैसी लगी आपको force motors की नई T1N van मुझे नीचे comment section में ज़रूर बताना और दोस्तो मैं तो आशा करता हूँ कि force motors गाड़ी को जल्दी से जल्दी launch करे ताकि हम इसका शान्दा review लेकर आप तक जल्द से जल्द आ सके दोस्तो वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे comment section में ज़रूर बताना ये एक सिर्फ एक छोटा सा update वीडियो था मिलता हूँ आपको अगली बार अगली वीडियो में तब तक के लिए देखते रही है ट्रिपले डाइकास 10 vlogs, ट्रक टॉक्स, बाई बाई, जय हिंद जब टॉक्स, बाई, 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 जय हिंद